हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। तो आज अपन चर्चा करने वाले hertz का प्रयोग class twelfth physics NCERT chapter eight का महत्वपूर्ण टॉपिक है। इसको आप थोड़ा सा समझने में परेशानी समझते होंगे, दिक्कत समझते होंगे, लेकिन आज इस वीडियो को अंत तक देखेंगे तो क्लियर मैं कहता हूं कि आप पूरा विधिवत समझ जाएंगे कि hertz ने अपने प्रयोग में कैसे विद्युत चुम्बकीय तरंगों की उत्पत्ति के बारे में बताया। तो सबसे पहले उन्होंने एक संरचना बनाया जिसमें संरचना के दो भाग हैं। एक तो आपका है स्टूडेंट प्रेसी, ये पी वन और पी टू ये प्रेसी वाला भाग है, है ना, और ये आपका है संसूचक। ये क्या है? संसूचक, संसूचक है, ठीक। तो दो भाग है इसमें, संरचना के दो भाग है, एक प्रेसी है, इधर का जो वाला भाग प्रेसी है, और ये संसूचक। संसूचक मतलब जहां से प्राप्त करते हैं, प्रेसी मतलब जहां से भेजा जाता है। तो प्रेसी में क्या होता है स्टूडेंट, कि एक आपके पास पी वन और पी टू है। पी वन और पी टू धातु की दो वर्गाकार बड़ी प्लेटें होती हैं। ये पी वन और पी टू है, धातु के दो वर्गाकार प्लेटें हैं। प्रत्येक भुजा की लंबाई 40 सेंटीमीटर होती है। ये आपके एक पर जैसा वर्ग है ये ना, ये दोनों की लंबाई जो है 40 सेंटीमीटर होती है, ठीक। तो आपने क्या देखा, प्रेसी वाले भाग में आपको लिखना है कि पी वन और पी टू धातु की दो वर्गाकार बड़ी प्लेटें होती हैं, प्रत्येक भुजा की लंबाई 40 सेंटीमीटर होती है। इन प्लेटों का संबंध एक मोटे तार, यहां से देख सकते हैं ना, एक मोटा तार दिख रहा है, मोटे तारों के द्वारा धातु के गोले एस वन और एस टू, एक धातु का गोला रहता है बीच में, एस वन और एस टू से होता है, ठीक है ना। इनके बीच की दूरी कितनी सेंटीमीटर, दो से तीन सेंटीमीटर होती है। इनके बीच की दूरी कितनी होती है, दो से तीन सेंटीमीटर तक होती है। कहने का मतलब स्टूडेंट, जो आपका धातु का गोला है तो इनके बीच कितनी दूरी होती है, एस वन और एस टू के बीच, यहाँ पर देख सकते हैं छोटे छोटे दो धातु के गोले हैं, इनके बीच दो से तीन सेंटीमीटर गैप होता है। दोनों गोलों के बीच अंतराल में जो स्थान रहता है उसे चिंगारी अंतराल कहते हैं। क्या कहते हैं? चिंगारी अंतराल कहते हैं। आगे लिखना है कि एस वन और एस टू का संबंध एक प्रेरक कुंडली, प्रेरक कुंडली आप कहेंगे तो यहां पर मैं लिख देता हूं प्रेरक कुंडली, तो प्रेरक कुंडली सी यहां पर इससे जुड़ा रहता है। तो गोले एस वन और एस टू, एस वन और एस टू का संबंध एक प्रेरक कुंडली सी के द्वितीय कुंडली, जैसे ये प्राथमिक है द्वितीयक है, है ना, तो एस वन और एस टू का संबंध प्रेरक कुंडली सी के द्वितीय कुंडली से रहता है, ठीक है, जिसके सहायता से लगभग दस हजार वोल्ट का विभवांतर लगाया जाता है। एस वन और एस टू के बीच दस हजार वोल्ट का विभवांतर लगाया जाता है। इसके बाद संसूचक में लिखना है कि एक धार तार का एक लूप होता है डी, ये तार का लूप होता है जिसके सिरे पर दो धातु के गोले एस वन डैश और एस टू डैश लगे होते हैं। ठीक है स्टूडेंट, इतना समझ गए, फिर से समझें। ये आपका hertz का प्रयोग चल रहा है जिसमें अभी संरचना समझ रहे हैं, फिर कार्यविधि समझेंगे। तो संरचना में दो भाग है, एक प्रेसी भाग है और एक संसूचक भाग है। प्रेसी में क्या होता है कि पी वन और पी टू धातु की दो वर्गाकार बड़ी प्लेटें होती हैं जिनकी लंबाई लगभग 40 सेंटीमीटर होती है। ये एक मोटे तार से जुड़ा रहता है, लेकिन बीच में धातु के छोटे छोटे दो एस वन एस टू दो गोले होते हैं जिनके बीच की दूरी दो से तीन सेंटीमीटर होती है और इसके जो बीच गैप होता है उसे हम चिंगारी अंतराल कहते हैं।
एस वन और एस टू का संबंध एक प्रेरक कुंडली सी के द्वितीय कुंडली से जुड़ा रहता है। जैसे दो कुंडली, एक फर्स्ट और सेकंड, तो द्वितीय कुंडली से जुड़ा रहता है। ठीक है, एस वन और एस टू का संबंध प्रेरक कुंडली सी से द्वितीय कुंडली से जुड़ा रहता है। क्लियर, जिसकी सहायता से हम एस वन और एस टू के बीच लगभग उच्च विभवांतर अर्थात दस हजार वोल्ट हम उससे प्रवाहित कर सकते हैं, अर्थात एस वन और एस टू पर आरोपित कर सकते हैं। संसूचक क्या है? तार का यहाँ पर देख सकते हैं एक लूप है, डी है, जिसके सिरे पर ये सिरा है, जिसके सिरे पर धातु के गोले एस वन डैश और एस टू डैश क्या होते हैं स्टूडेंट, जुड़े होते हैं। क्लियर, ये हो गया आपका कार्य विधि। अब हेडिंग डालो, सॉरी संरचना हुआ, अब आपको हेडिंग डालना है कार्य विधि। कार्य विधि कैसे, मतलब इसको समझना है। देखिए, जब दोनों गोलों के बीच एस वन और एस टू है, दोनों गोलों के बीच उच्च विभवांतर किसकी सहायता से लगाएंगे? यहां पर जो आपका प्रेरक कुंडली है सी की सहायता से दोनों गोलों के बीच उच्च विभवांतर लगाया जाता है, तो उनके बीच की वायु आयनित हो जाते हैं। जैसे यहाँ पर गैप में वायु भरा रहेगा तो वायु क्या होते हैं, आयनित हो जाते हैं। फलस्वरूप वायु के आयन और इलेक्ट्रॉन चिंगारी अंतराल में आगे पीछे दोलन करने लगते हैं। कहने का मतलब जब सी के सहायता से एस वन और एस टू के बीच उच्च वोल्टेज लगभग दस हजार वोल्ट लगाया जाता है स्टूडेंट, तब इसके बीच जो गैस है वो आयनित होते हैं और इस आयनित होने के कारण जो इलेक्ट्रॉन है चिंगारी अंतराल में मतलब गैप में आगे पीछे दोलन करने लगते हैं। इस प्रक्रिया के फलस्वरूप विद्युत चुम्बकीय तरंगें उत्पन्न हो जाती हैं। क्लियर। अब इसके आगे यदि आपको मतलब आपको पता कैसे चलेगा कि इसमें विद्युत चुम्बकीय तरंगें उत्पन्न होती हैं, तो स्टूडेंट एस वन और एस टू के बीच जैसे आयनित होते हैं, इलेक्ट्रॉन गति करने लगते हैं, आगे पीछे दोलन करने लगते हैं, तो विद्युत चुम्बकीय तरंगें उत्पन्न तो हो गई, लेकिन इसको हम पता कैसे पर कर पाएंगे, संसूचक की सहायता से। तो ये विद्युत चुम्बकीय तरंगें कहाँ तक पहुंचती हैं, संसूचक तक पहुंचती हैं और गोले एस वन डैश और एस टू के बीच उच्च विभवांतर उत्पन्न कर देते हैं। इस उच्च विभवांतर के कारण इसमें जो बीच में अंतराल है उसमें वायु में विद्युत विसर्जन होने लगता है। विद्युत विसर्जन कहने का मतलब ये जो आपका उच्च विभवांतर है वो वायु में गैसों को आयनित करने लगता है, जिसके कारण से चिंगारी निकलने लगती है। इस प्रकार से इस प्रयोग से पता हो जाता है कि विद्युत चुम्बकीय तरंगों की उपस्थिति यहाँ पर है और पुष्टि हो जाती है। क्लियर। फिर से समझे कार्यविधि कि जब हम यहाँ पर देखिए धातु के दोनों गोलों के बीच उच्च विभवांतर लगाया जाता है, लगभग दस हजार वोल्ट लगाया जाता है, तो धातु के गोलों के बीच की जो गैसें हैं आयनित हो जाती हैं। फलस्वरूप वायु के आयन और इलेक्ट्रॉन चिंगारी अंतराल में आगे पीछे जो है दोलन करने लगते हैं। मतलब जो वायु आयनित होते हैं वो आपके चिंगारी अंतराल में आगे पीछे दोलन करने लगते हैं और दोलन के फलस्वरूप स्टूडेंट विद्युत चुम्बकीय तरंगें उत्पन्न हो जाती है। और ये जब विद्युत चुम्बकीय तरंगें संसूचक के एस वन डैश और एस टू डैश के बीच में पहुंचती हैं तो ये उच्च विभवांतर उत्पन्न हो जाती हैं और फलस्वरूप उनके बीच जो वायु अंतराल है उसमें विद्युत विसर्जन होने लगता है, जिसके कारण चिंगारी निकलने लगती है। इस प्रकार से प्रयोगों से विद्युत चुम्बकीय तरंगों की उपस्थिति का पुष्टि हो जाता है।
यही है स्टूडेंट क्या हर्टज का प्रयोग। अब कार्य विधि लिखने में आपको थोड़ा सा समस्या होगा, मैं मानता हूं, लेकिन स्टूडेंट इसको मैंने लिखा नहीं, केवल मैं कोशिश किया कि चित्र बना करके आपको समझा दूं ताकि आप पूरा विधिवत समझ जाएं। तो एक बार फटाफट एक बार रिवाइज करते हैं, आप लोग पूरा वीडियो को अंत तक देखते चले, है ना, और आप यही डायग्राम बना ले जो मैं बताता हूं लिख लें। अंतिम बार बता रहा हूं, सुनिएगा। संरचना में क्या है स्टूडेंट, दो भाग हैं। संरचना में दो भाग हैं, एक प्रेसी और एक संसूचक। प्रेसी में क्या है कि P1 और P2 धातु की दो वर्गाकार बड़ी प्लेटें हैं जिनकी लंबाई 40 सेंटीमीटर है। इसको एक मोटे तार, चालक तार से, धातु के एक मोटे चालक तार से जोड़े जाते हैं, जिसमें धातु के दो गोले S1 और S2 लगे रहते हैं, जिनके बीच 2 से 3 सेंटीमीटर का अंतराल होता है। दोनों गोलों का संबंध प्रेरक कुंडली सी के द्वितीय कुंडली से रहता है। समझ रहे हैं ना, इतना क्लियर हो गया। अब आगे यहां पर आप कह सकते हैं कि जो द्वितीय कुंडली सी होता है, द्वितीय कुंडली, इसकी सहायता से S1 और S2 के बीच उच्च विभवांतर लगाया जाता है, लगभग 10,000 वोल्ट का विभवांतर लगाया जा सकता है। इसके बाद आपको संसूचक में लिखना है, यह तार का एक लूप होता है डी आकार का, जिसके सिरे पर S1 dash और S2 dash दो छोटे गोले धातु के जुड़े रहते हैं। कार्यविधि में क्या करोगे कि जब S1 और S2 दोनों गोलों के बीच प्रेरक कुंडली की सहायता से उच्च विभवांतर लगभग 10,000 वोल्ट लगाया जाता है, तो उनके बीच की जो वायु है वो आयनित होने लगती है। क्या हो जाती है, आयनित हो जाती है। ठीक है, फलस्वरूप आयन और जो आयनित, मतलब यहाँ पर आयन है, गैस के जो आयन है, वायु के आयन है, वो स्टूडेंट क्या करते हैं, चिंगारी अंतराल में क्या करते हैं, आगे पीछे दोलन करने लगते हैं। इस प्रक्रिया के फलस्वरूप विद्युत चुम्बकीय तरंगे निकलती हैं। ये तरंगे जब S1 dash और S2 dash संसूचक के पास पहुंचते हैं तो गोले S1 dash और S2 dash में उच्च विभवांतर उत्पन्न हो जाता है। फलस्वरूप इनके बीच जो अंतराल होता है उस पर विद्युत विसर्जन होने लगता है, जिसके कारण चिंगारी निकलने लगती है। इस प्रकार से इस प्रयोग से पता हो जाता है, यानी ज्ञात हो जाता है कि विद्युत चुम्बकीय तरंगे हैं। तो ये हो गया आपका कंप्लीट। ये सेशन कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना, अच्छा लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।